हेलो दोस्तों आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज किस वीडियो में आपको बताने आ लाओं किस तरह से आप एक अप्लिकेशन डाउनलोड करके उसके जरीए आप अपने मोबाइल का कोई भी आपका मोबाइल लोग खोलने की कोशिश करेगा तो उसका फोटो क्लिक हो गलक लोग डालेगा कोई भी आपका मोबाइल लेकर चार्ज में लगाए और कहीं पर रखे हो तो उसका फोटो आजाएगा और फिर आप देख सकते हो कौन है आपका मोबाइल जो टच किया है और लोग खोलने की कोशिश किया है बिना आपके अनुमतिके बिना आपके परम लोड करना है इस अपंद को ओप्सेन को और फिर यहां पर एक्सप्ट का ऊप्सेन आएका तो एक्सेप्ट कर देता है और आगे का मांग रहा है यहां पर दो डूर्मिशन देगा तो दुनों पर्मिशन आपको आन कर देना पहला थीला याes कoh आपको ओन कर यह करना है तो यहां पे रहती हैंक यहां परब्लिटिएट रहोगा है ही यहां से इस अपलीकेशन को ढूड़ लेill WTMP इसको मैंने permission दे दिया इस तरह से permission दे देना है green हो जाएगा और ये notification का है इसको देना चाहते है तो दे सकते हैं अगर नहीं देना चाहते हैं तो आप नहीं दे सकते हैं अपने इसाब से इसको आप adjust कर सकते हो फिलाल मैं बंद रखता हूँ क्योंकि notification का मुझे कोई जरूरत नहीं है तो यहाँ से आपको cancel कर देना है notification को आप बंद कर सकते हैं बाकी चीज़े आपको setting करके रखना पड़ेगा on करके रखना पड़ेगा इस तरह से on करने के बाद आपको क्या करना है अपने mobile को lock करके check कर लेना है कि आपके mobile में एक काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है तो फिलाल मैं क्या करता है अपने mobile को एक बार lock करता हूँ लोग करने के बाद अभी शुरू में आपको दिखाया था जिस तरह से तेरह application lock करके मैंने देख लिया फिलालो वीडियो रेकॉर्ड नहीं हुआ तो lock करके जैसे गलत तरीके से lock खोलते यानि कि दूसरे passport डाल के कोशिश करते है खोलने के लिए तो आपका इसमें फोटो आ जाएगा मैंने दो बार कोशिश किया गलत passport डाल के खोलने के लिए पर नहीं खुला इसमें इस तरह का फोटो आ जाएगा फिर भी आपका mobile कभी भी कोई अगर टच करता है बीना बताए आपका lock खोलने की कोशिश करते है तो इस तरह से फोटो आ जाएगा तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताए ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सेर कीजिए ऐसा ही वीडियो लाते रहेंगे दोस्तों मिलते आपको नेस्ट वीडियो में